दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? अभी उम्मीद करता हूँ कि आप लोग कोरोना पेंडेमिक में अपने घर में सेफ़ होंगे और धीरे धीरे देखिए जैसे जैसे कोरोना भी नीचे जा रहा है। लेकिन इससे आ, मेरा अनुरोध है आप लोगों से कि आप इससे केयरलेस मत होइए। केयरलेस इन द सेंस कि आप मास्क ज़रूर पहनिए और आपको जब भी मौका मिले, जब आप एलिजिबल हो अपने वैक्सीनेशन के लिए, उसके लिए वैक्सीन ज़रूर लें। ये अनुरोध है मेरा, क्योंकि हम लोग स्वस्थ रहेंगे तभी देश के लिए कुछ कर सकते हैं और अपने फैमिली के लिए भी कुछ कर सकते हैं। तो हमारा स्वस्थ रहना भी बहुत ज़रूरी है। जैसा कि जानते हैं कि मैं अक्सर जब भी वीडियो लेके आता हूँ, अपनी बातें अपनी कहानी से सुनाता हूँ और उसके बाद उसके बारे में हम बताते हैं कि हमारे जीवन से मैं इस कहानी से क्या असर होने वाला है और हम क्या हम क्या सीख सकते हैं इस कहानी से। तो चलिए देर नहीं करते हुए कहानी शुरू करते हैं। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले मेरा अनुरोध है कि प्लीज़ मेरे चैनल का सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों कहानी शुरू करते हैं। बहुत पुराने ज़माने की बात है, एक राजा था। तो कहीं दूसरे देश से पहले कि जैसे कि लोग जानते हैं कि एक राजा दूसरे राजा को gift करता है या उनके प्रजा भी कुछ ना कुछ अगर उनको लगता है कि ये राजा को देना चाहिए तो देते हैं। तो एक उनके जन्मदिन पे एक बहेलिया था, तो सोचा कि भाई राजा को सब लोग कुछ ना कुछ दे रहे हैं तो हमें क्या देना चाहिए। तो अब उसके पास दो बाज थे, तो बोला कि चलो मैं ये दो बाज ही उनको दे देता हूँ। तो अभी राजा राजा के पास गया, सारे लोगों ने अपने अपने उनके जन्मदिन पे शुभकामनाएं दी और जो भी gift उनको देना था लोगों को उन्होंने दिया। जब उसका नंबर आया तो उसने बाज दिया, तो रा, राजा को बड़ा मतलब भावुक हो गए, क्योंकि लोग तो आज तक सोने चांदी कपड़े लत्ते गहने ऐसे देते थे उनको gift, लेकिन वो पहला बंदा था कि उसके दिल में कि चलो उसके पास पैसा नहीं था, तो जो बहेलिया के लिए वो जो पक्षी जो पकड़ते हैं वही उनकी संपत्ति होती है। तो उसने बोला कि मेरे ये दो बाज हैं, मैं आपको gift करता हूँ। तो वो उनको एक यूनिक सा लगा और काफ़ी मार्मिक लगा कि वो बंदे के पास कुछ नहीं था, लेकिन उसको अपने दिल में राजा को देने की लालसा थी, इच्छा थी। तो उसका प्रेम देख के उनको सबसे बहुमूल्य लगा। अब वो ले लिए बाज, बाज दोनों बहुत सुंदर थे, अच्छे थे। अब उन्होंने क्या किया कि जब सब चीज़ ख़त्म हो गया तो उन्होंने अपने मंत्री और को बुलाया और बोला कि ऐसा करो कि अभी इस बाज को एक सेवक रखो जो इसको पाले और इसका खातिरदारी बढ़िया से होना चाहिए। जो भी मतलब बाज को बढ़िया से आप लोग इसको पालो, उसको मतलब देखभाल करो उसका। और राजा हर सप्ताह में आते थे, देख के जाते थे कि भाई इसका सही रख रखाव हो रहा है कि नहीं। तो कुछ दिन के बाद वो जब सेवक जिसके मतलब उन्होंने बाज को दिया था, जिस सेवक को कि भाई इसका देखभाल करो, उसको बुला के बोले कि चलो आज फिर मैं बाज देखने आ रहा हूँ, तो मेरे ख्याल से बड़े हो गए होंगे बाज। कर हाँ साहब बड़े हो गए होंगे, तो आज आता हूँ तो उड़ा के दिखाओ उसको। तो जब राजा पहुँचे, वो सेवक भी बड़ा देखभाल किया था, उसने उड़ाया। एक बाज तो उड़ के आसमान को छूने लगा, दूसरा बाज उड़ता था वो और उड़ के आके ना ढाल पे बैठ जाता था। राजा बहुत परेशान हो गए, वो सेवक भी बहुत कोशिश किया उसको, लेकिन वो दूसरा वाला बाज वो उड़ता था और आसमान में से उत-, उड़ता था और फिर आसमान से उतर के और डाल पे बैठ जाता। अब परेशान हो गए तो उन्होंने बुलाया उसको, भाई ऐसा क्या किया कि एक बाज तो उड़ रहा है, एक दूसरा बाज तो उड़ नहीं रहा, ऐसा क्या है, तुम्हारे देखभाल में कमी है क्या? उसने बोला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आप दोनों बाज स्वस्थ हैं, एक ही तरह आप देख लीजिए, आप चाहिए तो इसका कहीं से कोई और होगा आपके पास आदमी तो उससे इसका मूल्यांकन भी करवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इनको। लेकिन वो बंदा ये जो दूसरा बाज है वो उड़ता ही नहीं है, उड़ता है और फिर आके डाल पे बैठ जाता है। राजा ने वैद्य को बुलवाया, जो भी है बहेली को बुलवाया, बोला कि भाई देखो कोई इसके पैर में तो प्रॉब्लम नहीं है या कुछ फिजिकल प्रॉब्लम तो नहीं है।
उन्होंने उसको देखा, लेकिन बोला जी नहीं, दोनों बाज तो सेम है, कोई दिक्कत नहीं है इनको, कोई बीमारी नहीं है इसको भी, जैसा वो है वैसा वो है। अब राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ कि एक बाज उड़ रहा है, दूसरा बाज क्यों नहीं उड़ रहा है। अब उन्होंने क्या किया, अपने पूरे राज्य में ये ढिढोरा पिटवाया कि भाई जो इस बाज को उड़ाएगा उसको मैं बहुमूल्य gift करूँगा और रिवॉर्ड भी दूंगा। बहुत लोग आए, बहुत तो कोशिश किए, कोशिश करके, लेकिन कोई सफल नहीं हुआ। दिन दिन महीने में बीतल गया, सप्ताह में बीतल गया, सप्ताह में बीता और महीने भी बीत गए, लेकिन वो कोई भी सफल नहीं हुआ उन बाज को उड़ाने में। उसके बाद क्या हुआ, तब एक किसान आया, कह रहा ठीक है साहब, मैं मैं ले जाता हूँ इनको। तो राजा बोले कि भाई अब तो सारे थक गए, चलिए किसान को ही दे दो। किसान गया, वापस एक महीने के बाद आया वो, तो बोला जी भाई उड़ाओ बाज को। तो कह रहा कि नहीं, पहले आप ना जो बोले थे कि उपहार और gift करूँगा आप दे दीजिए, मैं बाज को उड़ा दूंगा। राजा बोले ठीक है, पहले उड़ाओ। तो कह रहे कि मैं अगर नहीं उड़ूंगा तो जो सज़ा देना होगा ना आप दीजिएगा मेरे को, लेकिन आप रिवॉर्ड पहले दो। तो उन्होंने अपना जो भी घोषणा किया था उन्होंने वो रिवॉर्ड वगैरह उनको दे दिया। फिर उसने किसान ने अपना पता नहीं कैसे कुछ वो किया और दोनों बाजू उड़ गए, एकदम आसमान को छूने लगे। राजा आश्चर्य हो गया एकदम बिल्कुल कि भाई ये इतना लोग पूरे राज्य में हैं, इतने लोग थक गए, लेकिन मामूली किसान कि बहलिया वगैरह काम है, लेकिन किसान का तो काम है नहीं, वो कोई स्पेशलिस्ट तो होता नहीं है किसान, किसान का फार्मर का काम अलग होता है, लेकिन वो कैसे उड़ा लिया और बहलिया लोग नहीं उड़ा पाए। तो बोले कि रिवॉर्ड तो दे, लेकिन मेरे को इसका एक भाई बड़े बड़े बहलिया फेल हो गए, लेकिन तुम कैसे उड़ा दिए इनको। कह रहा सर क्षमा हो, मैंने कुछ नहीं किया, मैं बड़ा अज्ञानी आदमी हूँ। मैंने क्या किया, जिस डाल पे बैठता था ना वो डाल ही काट दिया। इस बाज को उस डाल से आसक्ति हो गई थी, प्रेम हो गया था, मोह हो गया था, वो डाल को छोड़ता ही नहीं था। अब इस कहानी से मैंने इसलिए सुनाया, आप समझ गए होंगे, हम कभी भी कहीं भी किसी भी परेशानी में फंस जाते हैं तो बाधाएं हमारी क्या होती हैं? मोह होता है, आसक्ति, प्रेम, यही हमारे जीवन की बाधाएं हैं। और जब इनको हम पा नहीं पाते, हमने किसी चीज़ से मोह मोह हो गया, और जब वो मोह पूरा नहीं होता तो क्रोध आता है। ये चेन बंधा हुआ है। मान लीजिए कि ज़रूरी नहीं कि आप क्रोध को एक्सप्रेशन के साथ व्यक्त करें, क्योंकि क्रोध तो आपके अंदर होता है। अगर आपका एक्शन नहीं होगा तब भी आप, आपके अंदर वो चल रहा है, आपका दिमाग तप रहा है, आप अंदर से तप रहे हो, क्रोध आपके अंदर कर रहा है। वो अगर सामने वाले को हानि नहीं पहुंचाएगा तो आपको हानि पहुंचाएगा, क्योंकि आप, आप क्रोध तो हो रहा है, आपके दिमाग में वो मनस्थिति चल रही है और वो निकलना चाहता है, आप रोक के रखे हो, क्योंकि सामने कोई मिल नहीं रहा जिस पे आप क्रोध उतार सको, तो आपको हानि पहुंचाएगा। क्रोध अगर उठा तो किसी न किसी को हानि पहुंचाएगा। जैसे तलवार से मयान, मयान से जब तलवार निकलता है तो किसी न किसी का खून तो चक्के ही जाएगा वो। वैसे ही ये क्रोध है, अगर सामने नहीं मिला तो आपको हानि पहुंचाएगा। आप रोक रहे हो, आपके मनस्थिति डिटोरिएट होने लगेगी, आप परेशान हो जाओगे। तो मोह जो होता है ना, मोह जो बाधा होता है, मोह ही एक बाधा होता है। वो बाधा जब आप पा नहीं सकते हो, जब वो बाधा को पार नहीं कर पाते हो, तब आपको क्रोध होता है और क्रोध आपको नुकसान पहुंचाता है। आपको भी नुकसान पहुंचाएगा, समाज को भी, जिसके ऊपर आपका क्रोध आ रहा है उसको भी नुकसान पहुंचाएगा। कहानी छोटी सी है, और कहानी बहुत मामूली है। कहानी इसलिए हम सुनाते हैं कि कई चीज़ें क्या होती है ना, थ्योरेटिकल जो होती है ना ज़िंदगी में, हम कोई चीज़ बताते हैं तो आदमी बोर हो जाता है या उसको सुनता नहीं है। लेकिन वही हम गेम के माध्यम से या कोई प्ले के माध्यम से या कोई कहानी के माध्यम से कुछ हम बताते हैं तो आदमी को मतलब उसको समझ में आता है या रिलेट करता है, आसानी होती है उसको उन चीज़ों को समझने में। तो मैं इसलिए कहानी सुनाता हूँ। इस कहानी का सार ऐसा ही है कि आप जब भी किसी चीज़ पे डिपेंड हो जाते हैं, और डिपेंड होते तो मोह हो जाता है। वो बात जो है वो पूरे तरह से वो डाल पे dependent हो गया था, उसको मोह आसक्ति हो गया था, इसलिए उसको छोड़ना उसको पचा नहीं पा रहा था। लगता था कि अरे मैं छोड़ के चला जाऊंगा तो पता नहीं डाल का क्या होगा, या मैं जो भी उसकी मनस्थिति में आती होगी। लेकिन मेन वजह यह था कि वो डाल से, जैसे कि कृष्ण भगवान है, आप गीता पढ़िए, मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि गीता पढ़िए, कृष्ण को समझना है तो गीता पढ़िए। आप, आप कृष्ण को देखिए एक दृष्टा के रूप में। कृष्ण जी ने जब वृंदावन छोड़ा तो वृंदावन को पलट के नहीं देखा, क्योंकि वो वृंदावन से जुड़े नहीं, वो एक दृष्टा थे। हम किसी चीज़ को टच करते हैं, अपने आस में कोई सी वस्तु वस्तु ही होती है। जैसे हम टेबल को टच किया तो टेबल अपने आप में वस्तु है, लेकिन वो अच्छा है, बुरा है, चिकना है, ये सब क्या हम व्याख्या करते हैं अपने हिसाब से। हमें हमारी व्याख्याएं उनको भिन्न बनाती हैं। अपने आप में कोई भी आदमी, कोई भी चीज़ अच्छा बुरा खराब नहीं होता। हमारी व्याख्याएं उसमें एक नई चीज़ डालती है। आँख केवल दृष्टा है, केवल चीज़ों को देखता है, लेकिन वो चीज़ कैसा है ये हमारी मनस्थिति तय करती है। आंखों का काम है देखना, जो जैसी भी स्थिति है बस वस्तु स्थिति को बताना कि ये वस्तु, ये टेबल है, बस टेबल अच्छा है बुरा है, ये डिसाइड आंख नहीं करता। कान का काम है किसी के शब्दों को सुनना। अब वो गाली है, अच्छाई है, बुराई है, वो व्याख्या आपका दिमाग करता है। तो कहने का मतलब है कि जब भी हम किसी चीज़ों से अपने को बांध लेते हैं, हम व्याख्याएं करने लगते हैं, तो परेशानियां ज़िंदगी की बढ़ जाती हैं। मेरे कहने का सिर्फ यही मतलब है कि आप, ये ज़िंदगी है, हर लोग, मैं भी dependent हो जाता हूँ, किसी किसी से लगाव सा महसूस होने लगता है, फ़ोन हो, गाड़ी हो, कुछ भी हो तो उसे लगाव। लेकिन आप जब समझेंगे ना, या आपके दिमाग में जब भी ये बात आए तो आप रुक के सोचिए कि हम, मैं अट्रैक्ट तो नहीं होते जा रहा हूँ, मैं उस पर dependent तो नहीं होता जा रहा हूँ। आप स्वयं से क्वेश्चन कीजिए कि मैं dependent तो नहीं हो रहा हूँ, मैं उससे, उसके, उसके, उस, उससे लगाव तो नहीं हो रहा है, उसकी तरफ खींचे तो नहीं जा रहा हूँ, मैं रुक तो नहीं गया उसी चीज़ पे। तो आपको एहसास होगा कि उससे आप बाहर निकल, निकलने की, जैसे आप सोचेंगे ना वैसे ही बाहर निकलने की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। तो आज की कहानी का सार यही था। मैं उम्मीद करता हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी होगी।
मैं वीडियो ख़त्म करने से पहले फिर एक बार बोलूँगा, मेरे चैनल को ग्रो करने में मदद कीजिए। मुझे मुझे भी अच्छा लगता है कहानी सुनाने में। जब चैनल को आप लोग लाइक करेंगे तो हर किसी को एक लगता है कि हाँ चलो कुछ मिला, कुछ मैंने समाज के लिए किया या समाज को कुछ इससे कुछ मिला। और अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो लगेगा, मेरे को भी लगेगा कि मुझे भी कुछ मिला। तो इसी भावनाओं का, मेरी भी भावनाओं का कदर कीजिए, मैं भी आपकी भावनाओं का कदर करता हूँ। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।